सो हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पर। सो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक Extension Board का। सो अगर तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा हमारे पास एक extension board, six way extension board जो कि कैबलेट कंपनी की तरफ से आता है और ये बिल्कुल वाइट कलर्स में है। और इसमें जो सॉकेट्स यूज़ हैं उसके अंदर ब्रास के पिंस हैं, इसमें सिक्स सॉकेट्स आपको मिल जाते हैं। और साथ ही साथ जो इसके जो बटन्स हैं वो पुश बटन है विथ एलईडी इंडिकेटर के साथ आते हैं। इसका मॉडल नंबर 6060 है, आप तो ऑनलाइन इससे सर्च कर सकते हो। और इसके अंदर जो आपको अप्लायंसेज यूज़ करना है वो अप टू 2500 वाट के अंदर ही करना है, इसके ऊपर के अप्लायंसेज आपको रन नहीं करना है। सो इस प्रोडक्ट में आप कोशिश करना जो भी हाई एंड अप्लायंसेज आते हैं जिसमें कि 2000 वाट प्लस होता है, जो सिंगल अप्लायंसेज, उसको आप रन मत करना इसमें। सो अगर यहाँ पे कुछ इसकी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको फ्लेम रिटार्डेंट इसका जो बॉडी है वो इसमें मिल जाता है, अप टू 750 डिग्री तक हीट को ये रेजिस्ट कर सकता है। और इसके अंदर जो केबल यूज्ड है अप टू 1.8 मीटर की इसका जो वायर है काफ़ी हैवी आपको इसमें वायर मिल जाता है। तब भी आप इसका जो भी यूज़ करोगे हैवी अप्लायंसेज जो 2000 वाट के जैसे हीटर्स या माइक्रोवेव ओवन जो भी होते हैं तो आप इसमें आप इसे कनेक्ट मत करना। सो, यहाँ पर जो आपको बटन्स दिए गए हैं वो पुश बटन्स हैं विथ एलईडी इंडिकेटर के साथ आते हैं। तो जब भी आप इससे प्रेस करोगे तो जो इनसाइड जो एलईडी है वो ग्लो करना स्टार्ट हो जाता है। और इसी के साथ यहाँ पर आपको लेफ़्ट राइट में दोनों साइड हुक्स दिए गए हैं जिसके थ्रू आप इसे हैंग कर सकते हो ईजिली, या केवल आप लेफ़्ट साइड को यूज़ करना चाहते हो हैंगिंग पर्पज़ के लिए तो उसे भी आप इसे कर सकते हो। सो इस प्रोडक्ट का बेसिकली लैपटॉप चार्ज करने के लिए या डेस्कटॉप में सीपीयू मॉनिटर को पावर देने के लिए आप यूज़ कर सकते हो। और या आयरन आप यूज़ करते हो तो 800 वाट टू 1400 वाट तक आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हो इसमें। बट हाई एंड अप्लायंसेस जो भी मैंने आपको पहले ही बताया है 2000 से ऊपर तेईस सौ वाट जो भी आते हैं उसको यूज़ नहीं करना है इसमें। सो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका जो वायर का जो लेंथ है काफ़ी अच्छा है, 1.8 मीटर का आपको इसमें वायर मिलता है। और जब मैं यहाँ पे इसे ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हो इसके अंदर एक ब्लू कलर का एलईडी ग्लो होता है। सो इस प्रोडक्ट में आप देख सकते हो मैंने सारे बटन्स को यहाँ पे ऑन कर दिया है और जो इसका लुक है काफ़ी अच्छा दिखता है इस एलईडी इंडिकेटर के साथ। तो यहाँ पर ओवरऑल लुक की तो बात हो गई है, काफ़ी अच्छा दिखता है। बट यहाँ पर एक डिसएडवांटेज मुझे ये लगा कि इसके अंदर कोई भी प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन या ऐसा कोई भी फ्यूज़ इसके अंदर नहीं है। अगर sudden spike in current voltage अगर कुछ भी हो, यहाँ पे फ्लक्चुएशन होता है तो यहाँ पर कोई भी प्रोटेक्शन इसमें हमें नहीं मिलता है। सो ओवरऑल जो इसका जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छा है, प्रीमियम लुक सा इसका जो है लुक है काफ़ी प्रीमियम है। और इसी के साथ इसका जो पुश बटन्स है वो भी काफ़ी अच्छा है, उसका जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छा है। तो आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.